हाई स्टुडेंट्स आप सब कैसे हैं तो आज हम आप लोग को एक बहुत है ट्रिकिब मैस के बारे में बताने जा रहे हैं स्टुडेंट्स आप कैल्कुलेटर से भी फास्ट जल्दी से जल्दी से को निकाल सकते हैं तो चलिए देखते हैं यह कुछ कोईस्टेंट्स हैं और इसको देखिए कैसे बनाएंगे यह देखिए यह तो आप तोच में ने सकते हैं कि इतना फास्ट भी इसक्वाइर किसी नंबर का निकाला जा सकता है यह कैल्कुलेटर से भी फास्ट है ना तो चलिए इसके ट्रिक को समझते हैं कि आखिर यह इतना फास्ट बना कैसे चलिए तो ट्रिक है क्या सबसे पहले जो भी नंबर है उसके unit place को आप अलग कर लेजिए उसका squaring कर लेजिए उसके बाद जो turn बचा हुआ है जितना भी नंबर बचा होगा जैसे इसमें 1 बचा हुआ है अब 1 के बाद एक increasing term ले लेजिए 2 दोनों को multiply कर देजिए और देखिए 252 252 that means 225 चलिए इस नंबर के बारे में ये तो 5 का square कर दिए 25 2 से 1 बठा दिए 3 हो गया और 3 को 2 से multiply कर दिए 6 हो गया इसमें देखिए 5 का square किए 25 3 3 से 1 ज्यादा 4 क्या हो गया 25 क्या बचा yes 11 11 से एक बड़ा क्या हुआ 12 अब इसको multiply कर लिजिए तो देखिए आप इसको कैसे कर सकते हैं 12 और 12 132 इसी तरह से इसको देखिए 5 का square 25 हो गया और 20 से एक ज्यादा 21 इसको multiply कर दिए कितना हो गया 420 यह तो इसी तरह से किसी भी number का squaring जिसके last digit 5 है आप फटा फट यू ही निकाल सकते हैं तो यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को subscribe किजिए साथ इस वीडियो को like किजिए और दोस्तों में share किजिए और comment जरूर किजिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा